हम लोग रसायन विज्ञान यानी chemistry के पहले नंबर चैप्टर को पढ़ रहे थे और पहले नंबर चैप्टर में हम आपको कुछ बेसिक बात पिछले वीडियो में बताए थे। यदि आप लोग पिछला वीडियो पूरा देखे होंगे तो आपको अच्छे तरीके से मालूम होगा कि हम पिछले वीडियो में आपको क्या बेसिक पॉइंट बताए थे, जिसके आधार पर आप लोग इस पूरे चैप्टर को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो पिछले वीडियो में हम जहां पर ख़त्म किए थे उसके आगे से आज हम लोग शुरू करेंगे और उसके आगे से जितने सारे भी महत्वपूर्ण पॉइंट है वहाँ के आगे हम आपको बताएंगे। तो बस आप लोग यह वाला वीडियो पूरा देखिएगा, शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा और एक एक बात को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करिएगा, तभी आपको पूरा बात अच्छे तरीके से समझ में आएगा। और यदि आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आपको याद होगा हम पिछले वीडियो में यहाँ पर समाप्त किए थे और यहाँ के बाद से आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। यह जो पॉइंट है, यह जो टॉपिक है, यह आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो आप सभी लोग इस पूरे टॉपिक को ध्यान से समझिएगा। अगर आप लोग इस टॉपिक को अच्छे तरीके से समझ जाते हैं तो ऑब्जेक्टिव में भी कम से कम पाँच छः क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जाते हैं और इसके अलावा सब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी इसका पूरा महत्व होता है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देख लीजिए यह टॉपिक क्या कहता है। इस टॉपिक को अगर आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, तो फिर आपको रिएक्शन पहचानना, यानी कि कौन सा केमिकल रिएक्शन है, कौन सा अभिक्रिया है, जैसे संयोजन है कि वियोजन है कि द्विविस्थापन है कि विस्थापन है, अपचयन है कि उपचयन है कि रिडॉक्स रिएक्शन है, इस प्रकार से बहुत सारे अभिक्रिया होते हैं जिसे पहचानना आपको अच्छे तरीके से आ जाएगा। तो बस आप लोग ध्यान से इसे देखते रहिएगा। तो देख लीजिए, सबसे पहले है उष्मा रहने पर उष्मा क्षेपी, उष्मा रहने पर उष्मा शोषी, उष्मा रहने पर और उष्मा रहने पर, यहाँ पर शुरू में देख लीजिए प्लस और माइनस का साइन है, यानी कि जब उष्मा बाहर निकल रहा हो तो उसको उष्मा क्षेपी बोलते हैं, जब उष्मा का अवशोषण हो रहा हो, उष्मा शोषित कर रहा हो तो उसको उष्मा शोषी बोलते हैं, जब दो से एक हो जाए तो उसको संयोजन बोलते हैं, जब एक से दो हो जाए उसको वियोजन बोलते हैं। अब एक से दो और दो से एक कहने का क्या मतलब होता है, इसके बारे में हम आपको आपको विस्तार रूप से बताएंगे। देखिए, यदि आप लोग इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझ जाते हैं तो आपके परीक्षा में किस प्रकार से प्रश्न पूछा जाता है यहाँ पर देख लीजिए। जैसे आपको एक केमिकल रिएक्शन दे देगा, यानी कि एक समीकरण दे देगा, जैसे N A two S O four plus B A C L two से बन गया B A S O four plus two N A C L, इस प्रकार का कोई भी एक रिएक्शन दे देगा और पूछ देगा आपसे कि यह जो रासायनिक अभिक्रिया ऊपर में दिया गया है यह कौन सी अभिक्रिया है। आपके सामने चार ऑप्शन भी दे देगा, संयोजन है कि वियोजन है कि द्विविस्थापन है कि इनमें से कोई नहीं। तो जब तक आपको पहचानना नहीं आएगा कि हम लोग कैसे पहचानेंगे कि यह जो ऊपर में केमिकल रिएक्शन दिया हुआ है, जो समीकरण दिया हुआ है, यह इसमें कौन सी अभिक्रिया है, संयोजन अभिक्रिया हो रहा है कि वियोजन अभिक्रिया हो रहा है कि द्विविस्थापन हो रहा है कि विस्थापन हो रहा है। तो सबसे पहले आपको इसको समझना पड़ेगा कि कैसे हम लोग पहचानेंगे। तो बस आप लोग इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखते रहिए, आपको बस पूरा वीडियो देखते देखते अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। आप लोग बिल्कुल देखते के साथ ही पहचान जाइएगा कि यह जो रिएक्शन है या जो अभिक्रिया है वह कौन सा अभिक्रिया है। तो बस आप लोग शुरू से लेकर के अंत तक देखते रहिएगा। यहाँ से आपका असली टॉपिक जो है वह इस चैप्टर में शुरू होता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि हम लोग कैसे पहचानेंगे कि यह कौन सी अभिक्रिया है, और उसके बाद हम क्वेश्चन पर आएंगे, जिसके बाद आप लोग तुरंत पहचान जाएंगे कि यह कौन सी अभिक्रिया है। तो देखिए आपको सबसे पहले यहाँ से समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग जान लेंगे कि रासायनिक अभिक्रियाएं होते कितने प्रकार के हैं, कौन-कौन सी अभिक्रिया है जो कि हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कौन-कौन सी अभिक्रिया हमारे एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए सबसे पहला अभिक्रिया होता है संयोजन अभिक्रिया, दूसरा होता है वियोजन अभिक्रिया, उसके बाद आता है विस्थापन, उसके बाद हो जाता है द्विविस्थापन, और अंत में होता है उपचयन एवं अपचयन अभिक्रिया। और उपचयन एवं अपचयन अभिक्रिया ही मिलाकर के बनता है रिडॉक्स अभिक्रिया, जिसको रिडॉक्स रिएक्शन भी बोलते हैं। तो बारी बारी से हम आपको पूरा डिटेल में बताएंगे कि किस प्रकार से आप समीकरण देखते के साथ ही पहचान जाइएगा कि यह कौन सी अभिक्रिया है। आप समीकरण देखिएगा और तुरंत पहचान जाइएगा कि यह संयोजन अभिक्रिया है या वियोजन अभिक्रिया है। और अगर आप पहचानना सीख गए तो समझ जाइएगा कि पाँच से दस नंबर आपके एग्जाम में कंफर्म हो गए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बारी बारी से एक एक करके पहले नंबर अभिक्रिया से शुरू करते हैं। तो सबसे पहला नंबर कह रहा है संयोजन अभिक्रिया। तो हम लोग समझते हैं कि संयोजन अभिक्रिया क्या होता है। तो सबसे पहले हम आपको एक बेसिक चीज बता देते हैं, जिसे हम आपको पहले भी बता चुके हैं, लेकिन फिर से हम एक बार रिवाइज कर दे रहे हैं। आप लोग कोई भी समीकरण देखे होंगे, कोई भी अभिक्रिया देखे होंगे, उसमें जो बीच में जो तीर वाला निशान रहता है उसके बाईं तरफ, मतलब जो इधर का भाग होता है उसको अभिकारक बोला जाता है, और जो बीच में तीर वाला निशान होता है उसके दाहिने तरफ वाले को प्रतिफल बोला जाता है। तो आप लोग अब याद रखिएगा कि प्रतिफल किसको बोलते हैं और अभिकारक किसको बोलते हैं। चलिए इतना तो बेसिक चीज हो गया। अब हम आपको बताते हैं कि संयोजन अभिक्रिया अगर आपसे पूछ दे तो इसको कैसे पहचानना है, कैसे हम लोग पहचानेंगे कि यह जो अभिक्रिया दिया हुआ है यह संयोजन अभिक्रिया है। तो बस आप लोग यहाँ से एक चीज ध्यान रखिए, ए प्लस बी से बन गया ए बी, ठीक है, बस आप लोग इसको ध्यान रखिए। ए प्लस बी से क्या बन गया, ए बी, जहां पर ए और बी क्या है, अभिकारक है, और ए बी क्या है, तो ए बी प्रतिफल है। अब देखिए हम लोग कैसे समझते हैं कि कौन सा अभिक्रिया होता है। जैसे देखिए यहाँ पर एक अभिक्रिया दिया हुआ है C A O plus H two O से बन जाता है सी ए ओ एच का the whole two. C A O जिसको कि चूना पत्थर बोलते हैं, एच टू ओ इसको जल बोला जाता है, लेकिन सी ए ओ एच का the whole to इसको बुझा हुआ चूना बोला जाता है। आप लोग इसे समझते होंगे। तो चलिए हम लोग समझते हैं। यहाँ पर ए के स्थान पर क्या है, सी ए ओ है, जो कि सॉलिड रूप में है, ठोस रूप में है, जिसको चूना पत्थर बोलते हैं। और बी के स्थान पर क्या है, देखिए हम, हम आपको यहाँ से इस प्रकार से बताते हैं। ए के स्थान पर क्या हो गया, सी ए ओ हो गया, बी के स्थान पर क्या हो गया, एच टू ओ हो गया, और ए बी के स्थान पर क्या हो गया, सी ए ओ एच का द होल टू हो गया। तो बस अगर ए प्लस बी से ए बी बन रहा है तो समझ जाइएगा कि संयोजन अभिक्रिया है। कहने का मतलब आप सिंपल भाषा में समझिए। अगर इधर देख लीजिएगा कि दो है, ठीक है, जैसे आप लोग देख रहे हैं कि दो अलग अलग है, C A O plus H two O, मतलब इसको हम लोग मान लेते हैं ए प्लस बी, ठीक है, सी ए ओ और एच टू ओ। और अगर दोनों मिल करके कोई एक बना रहा है, मतलब दोनों को हम गुना कर दे रहे हैं, तो अगर सी ए ओ और एच टू ओ दोनों को मिला करके अगर हम लोग एक बना रहे हैं तो हो रहा है सी ए ओ एच का द होल टू। बस आप लोग को क्या देखना है कि अगर दो मिल करके एक बन रहा है तो इसको संयोजन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। दो मिल करके एक बन रहा है तो इसको संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। एकदम सिंपल भाषा में समझिए, दो मिल करके एक बन रहा है, संयोजन अभिक्रिया हो जाएगा। तो आप लोग संयोजन अभिक्रिया अब तक समझ गए होंगे। जैसे उदाहरण हो जाता है C A O plus H two O से सी ए ओ एच का द होल टू। यहाँ से आप लोग ध्यान रखिएगा, सी ए ओ एच का द होल टू, जिसको बुझा हुआ चूना भी कहते हैं। कभी कभी आपके एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो आपको बताना है सी ए ओ एच का द होल टू। तो हम आशा करते हैं कि आज के बाद आप लोग संयोजन अभिक्रिया बहुत ही आसानी से पहचान जाइएगा। बस आपको इतना ध्यान रखना है, ए प्लस बी से ए बी। चलिए अब दूसरा नंबर अभिक्रिया है वियोजन अभिक्रिया। तो वियोजन अभिक्रिया सीधे संयोजन अभिक्रिया का उल्टा हो जाएगा, ज्यादा कुछ नहीं समझना है। वियोजन अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया का उल्टा हो जाएगा। संयोजन अभिक्रिया में क्या होता था कि इधर दो रहता था, जिसको हम लोग ए प्लस बी बोलते थे, और उससे एक बनता था जो कि ए बी बनता था, लेकिन उसका उल्टा इधर हो जाएगा। वियोजन अभिक्रिया में क्या हो जाएगा, इधर एक रहेगा और उससे दो बनेगा। जैसे उदाहरण हम लोग देख लेते हैं, सी ए सी ओ थ्री जो कि सॉलिड रूप में है, ठीक है, C A C O three solid रूप में है, जो कि हम लोग इसको ए के स्थान पर रखे हुए हैं। ए के स्थान पर हम लोग सी ए सी ओ थ्री को रखे हुए हैं, और यदि हम लोग सी ए सी ओ थ्री को गर्म करेंगे तो क्या बन जाएगा, C A O plus C O two gas बनेगा, जहां की सी ए ओ चूना पत्थर है जो कि सॉलिड रूप में है, ठोस रूप में है, और सी और सी ओ टू गैस है जिसे कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस बोलते हैं। तो यदि हम लोग सी ए सी ओ थ्री को गर्म करेंगे तो उससे चूना पत्थर बनेगा और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होगा। तो देखिए अब आप लोग यहां से समझिए, ए के जगह पर हम लोग क्या रखे हुए हैं, सी ए सी ओ थ्री को रखे हुए हैं, ए वन के जगह पर क्या रखे हुए हैं, सी ए ओ को रखे हुए हैं, और ए टू के जगह पर सी ओ टू को रखे हुए हैं। तो बस आप लोग को क्या देखना है, जैसे ही देखना है कि एक से दो बन रहा है, एक से दो बन रहा है वियोजन अभिक्रिया होगा, दो से एक बन रहा है तो संयोजन अभिक्रिया, एक से दो बन रहा है तो वियोजन अभिक्रिया। बस सीधे संयोजन और वियोजन में उल्टा कर देना है। अब चलिए अगला नंबर हम लोग देख लेंगे विस्थापन अभिक्रिया। आशा करते हैं कि संयोजन और वियोजन आप लोग अच्छी तरीके से सीख गए होंगे। अब विस्थापन क्या कहता है, बस आपको इसको थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझना है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है और आपको समझना है। देखिए विस्थापन कहने का मतलब क्या हो रहा है, विस्थापन कहने का ही मतलब हो रहा है कि विस्थापित कर दे रहा है। विस्थापित करना मतलब हटा देना, मतलब जो पहले से अपने जगह पर बैठा हुआ है उसको बस हटा देगा, ठीक है, और उसका जगह खुद कब्जा कर लेगा, तो समझ जाइएगा कि वही विस्थापन अभिक्रिया है। जैसे ए प्लस बी सी से बन रहा है बी प्लस ए सी, इसमें क्या हुआ है कि जो ए है वह बी को हटा दिया है, ए है जो बी को हटा दिया है, तो बी भी कहता है कि तो हम तुमको भी नहीं रहने देंगे, हम भी तुमको हटा देंगे। पर ए है जो बी को हटा रहा है और बी है जो ए को हटा रहा है, बस इसी को आपको समझना है। ए किसको हटा रहा है, बी को हटा रहा है, तो बी भी कहता है कि जब तू हमको खरीद देगा तो हम भी तुमको खदेड़ देंगे, इसका मतलब कि जब तू हमको हटाएगा तो हम भी तुमको हटाएंगे। मतलब ए बी को हटा रहा है तो बी भी ए को हटा रहा है, बस आप लोग इतना समझ के रखिएगा। अब देखिए हम लोग यहाँ समीकरण के माध्यम से समझते हैं। ए के जगह पर क्या है, एफ ई है, बी के जगह पर क्या है, सी यू है, सी के जगह पर क्या है, एस ओ फोर है। उसके बाद इधर आ जाइए तो बी के जगह पर क्या है, सी यू है, ए के जगह पर क्या है, एफ ई है, और सी के जगह पर क्या है, एस ओ फोर है। अब देखिए आपको इधर वाला पार्ट को अभी छोड़ देना है, इधर इतना ध्यान नहीं देना है, जहां पर हम आपको बता रहे हैं बस उसको समझिए। इधर ए के जगह पर क्या था, एफ ई था, इधर बी के जगह पर सी यू और सी के जगह पर एस ओ फोर। लेकिन हम आपको शुरू में ही बताए कि ए किसको खदेड़ रहा है, बी को खदेड़ रहा है, और बी किसको खदेड़ रहा है, तो ए को खदेड़ रहा है। तो देखिए ए के जगह पर हम लोग बी को लिख देंगे और बी के जगह पर ए को लिख देंगे, बस आपका विस्थापन अभिक्रिया पूरा हो जाएगा। तो सबसे पहला काम क्या होगा, बी यहां से हट करके कहां आ जाएगा, ए के स्थान पर। तो पहले हमको देखना है कि बी के स्थान पर कौन है, तो बी के स्थान पर यहाँ सी यू है, तो सबसे पहले हम लोग सी यू को लिख देंगे, यानी कि जो सी यू था वह एफ ई को खदेड़ दिया, ठीक है, बी है जो ए को खदेड़ दिया, यानी कि सी यू एफ ई को हटा दिया। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग सी यू लिख देंगे, और जब हम लोग यहाँ पर सी यू लिख दिए ए के स्थान पर, तब ए कहाँ चला जाएगा, बी के स्थान पर चला जाएगा। तो बी पहले कहाँ था, बी सी यू के जगह पर था, तो अब एफ ई कहाँ आ जाएगा, सी यू के जगह पर आ जाएगा। तो देखिए सी यू के जगह पर एफ ई आ गया और एफ ई के जगह पर सी यू आ गया, उल्टा हो गया। और लास्ट में जो एस ओ फोर था जस का तस ही रह जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर सी में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, सी अपने जगह पर स्थिर है। तो बस यही आपको इसमें समझना है, ए किसको खदेड़ रहा है, बी को, और बी खदेड़ रहा है ए को। बस ए बी का उलटफेर हो रहा है। बस यदि ए बी का उलटफेर हो तो आपको समझ जाना चाहिएगा कि विस्थापन अभिक्रिया है। तो आप लोग यहाँ तक तो समझ गए होंगे। F E plus C U S O four से बन रहा है C U plus F E S O four, जहाँ एफ ई लोहा है, C U S O four का रंग कैसा है, नीला है, और F E S O four का रंग कैसा है, तो हरा है। चलिए विस्थापन अभिक्रिया भी आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अब चलिए द्विविस्थापन अभिक्रिया समझेंगे। द्विविस्थापन अभिक्रिया और विस्थापन अभिक्रिया में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, बस अंतर इतना है कि यहाँ पर सिर्फ ए रहता था और यहाँ पर बी सी रहता था, मतलब एक यहाँ पर रहता था और दो यहाँ पर रहता था। लेकिन यहाँ पर क्या है, दो इधर भी रहेगा और दो इधर भी रहेगा, लेकिन दोनों में फिर से खदेड़ा खदेड़ी होगा। कैसे खदेड़ा खदेड़ी होगा जो आप लोग देख लीजिए। ए है जो यहाँ पर सी को खदेड़ रहा है, तो सी भी कहता है कि तो हम भी तुमको खदेड़ देंगे, मतलब ए है जो सी को खदेड़ रहा है तो सी ए को हटा दे रहा है। बस ए और सी का उलटफेर कर देना है, बाकी सब कुछ सेम का सेम ही रह जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग देख लेंगे ए के जगह पर क्या है, बी ए है, बी के जगह पर क्या है, सी एल टू है, सी के जगह पर क्या है, एन ए टू है, डी के जगह पर क्या है, एस ओ फोर है। अब देख लीजिए सी के जगह पर क्या है, एन ए टू है, बी के जगह पर क्या है, सी एल टू है, ए के जगह पर क्या है, बी ए है, और डी के जगह पर क्या है, एस ओ फोर है। बस तो आपको अभी लास्ट वाला ध्यान नहीं देना है, पहले शुरू में ही आपको देख लेना है। तो चलिए हम लोग शुरू में देख लेते हैं। पहले A B plus C D, B A C L two plus N A two S O four. तो सबसे पहले सी कहाँ पर आ जाएगा? सी जो है वह ए के स्थान पर आ जाएगा। तो यहाँ पर सी कहाँ है? तो सी एन ए टू है, तो एन ए टू कहाँ आ जाएगा? ए के स्थान पर, यानी कि सबसे पहले। तो हम लोग एन ए टू को ए के स्थान पर यानी कि सबसे पहले लिख दिए। उसके बाद बी, तो बी का कोई स्थान चेंज नहीं हुआ है, तो बी जस का तस हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर बी के स्थान पर सी एल टू था, तो हम लोग यहाँ पर भी सी एल टू को ही लिख दिए। तो देखिए सी आ गया ए के स्थान पर और बी जस का तस रह गया, तो क्या बन गया? N A two C L two. अब देख लीजिए सी के स्थान पर यहाँ पर क्या आ जाएगा? यहाँ पर जो सी है, सी के स्थान पर क्या आएगा? सी के स्थान पर ए आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ए के स्थान पर कौन था, तो ए के स्थान पर बी ए था, तो बी ए यहाँ पर आ गया। और लास्ट में डी में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, डी अपने जगह पर स्थिर है, तो बी ए एस ओ फोर यहाँ पर लिखा गया। तो देख लीजिए, तो एक बार फिर से हम रिविजन कर रहे हैं, आप लोग देख लीजिएगा। सबसे पहले एन ए टू जो कि सी के जगह पर था, लेकिन अब ए के स्थान पर आ गया। उसके बाद बी में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, तो सी एल टू के जगह पर हम लोग सी एल टू लिख दिए। बस आपको क्या करना है, बी ए के जगह पर एन ए टू आ जाएगा और एन ए टू के जगह पर बी ए आ जाएगा। बस आपको इतना ही चेंज करना है, ए के जगह पर सी और सी के जगह पर ए। लेकिन अब आप लोग यहाँ से देखिए N A two C L two है ना, N A two C L two मतलब कि सोडियम भी दो है और सी एल टू भी यहाँ पर दो है। तो क्या करेंगे कि हम एन ए सी एल लिख देंगे और पहले दो लगा देंगे, और यदि हम लोग पहले दो लगा देंगे यहाँ पर तो यह दोनों के लिए दो काम कर जाएगा। तो क्या बन जाएगा नया समीकरण, two N A C L plus B A S O four. तो यदि समीकरण पूछता है कि B A C L two plus N A two S O four से क्या बनेगा, तो बनेगा two N A C L plus B A S O four. इसी को बोलते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो हम आशा करते हैं कि आपको द्विविस्थापन अभिक्रिया भी अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो अभी तक हम आपको चार रिएक्शन बताए, पहला संयोजन, दूसरा वियोजन, तीसरा विस्थापन और चौथा द्विविस्थापन अभिक्रिया। अगर किसी प्रकार का कोई भी डाउट रह जाए तो आप हमें नीचे कमेंट में जरूर पूछ लीजिएगा। अब चलिए हम लोग पांचवें नंबर पर चलेंगे, जिसको बोलते हैं उपचयन वो अपचयन। तो सबसे पहले आप लोग ध्यान रखिएगा कि उपचयन को अंग्रेजी में ऑक्सीडेशन बोलते हैं और अपचयन को अंग्रेजी में रिडक्शन बोलते हैं, और ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों मिल करके ही बनाता है रिडॉक्स रिएक्शन। कैसे देख लीजिए, रिडक्शन का शुरू का तीन अक्षर आर ई डी और ऑक्सीडेशन का शुरू का दो अक्षर ओ एक्स, ऑक्स, ऑक्स मतलब बैल होता है, लेकिन आप लोग यहाँ पर बैल मत समझिएगा। रिडक्शन का शुरू का तीन अक्षर रेड और यहाँ पर ओ एक्स, दोनों मिलकर के क्या बन गया, आर ई डी ओ एक्स, यानी कि रिडॉक्स रिएक्शन बन गया। तो यहाँ से एक बात सामने निकल करके आती है कि अपचयन और उपचयन यानी कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन मिलकर के ही रिडॉक्स रिएक्शन बनाता है। पांचवा आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे। अब चलिए हम पहचानने का तरीका बताते हैं कि किस प्रकार से अपचयन और उपचयन को आप लोग पहचान सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। सबसे पहले हम लोग उपचयन देख लेते हैं, जिसको कि ऑक्सीडेशन बोलते हैं। कैसे पहचानेंगे कि यह उपचयन अभिक्रिया है, यह ऑक्सीडेशन रिएक्शन है? तो देख लीजिए, अगर इसमें तीन तीन पार्ट हम आपको बताएंगे, तीन तीन पॉइंट बताएंगे। पहला, यदि इलेक्ट्रॉन का ह्रास हो, ठीक है, पहला यदि इलेक्ट्रॉन का ह्रास हो तो समझ जाना चाहिएगा कि, तो समझ जाना चाहिए कि उपचयन अभिक्रिया है। यदि हाइड्रोजन का ह्रास हो तो भी समझ जाना चाहिए कि उपचयन अभिक्रिया है। लेकिन यदि ऑक्सीजन का योग हो तो समझ जाना चाहिए कि उपचयन अभिक्रिया है। मतलब तीन केस यहाँ से सामने निकल करके आ रहा है। यदि इलेक्ट्रॉन का ह्रास हो तो भी उपचयन, यदि हाइड्रोजन का ह्रास हो तो भी उपचयन, और यदि ऑक्सीजन का योग हो तो भी उपचयन। उदाहरण के तौर पर आप लोग देख सकते हैं जेड एन से बन गया जेड एन टू प्लस, लेकिन इसमें दो इलेक्ट्रॉन का ह्रास हो रहा है। टू एन एच थ्री से बन गया N two plus three H two, यानी कि यहाँ पर हाइड्रोजन बाहर हो रहा है, मतलब हाइड्रोजन का ह्रास हो रहा है, तो इसको भी हम लोग बोलेंगे उपचयन। यहाँ पर बन रहा है two M G plus O two को यदि हम लोग गर्म करेंगे तो बन जाएगा टू एम जी ओ। यहाँ पर ऑक्सीजन का योग हो रहा है, देख लीजिए मैग्नीशियम में ऑक्सीजन आकर के जुड़ रहा है, जब जुड़ रहा है इसका मतलब कि ऑक्सीजन का योग हो रहा है, और जब ऑक्सीजन का योग होगा तो हमको समझ जाना चाहिए कि यह जो अभिक्रिया है उपचयन अभिक्रिया है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग उपचयन अभिक्रिया भी अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अब सबसे लास्ट वाला बच गया अपचयन, जो कि सीधे उपचयन का उल्टा है, सीधे उपचयन का उल्टा है। तो सबसे पहले उल्टा जानने के लिए हमको सीधा अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा। तो बस आप लोग इसको अपने मन में अभी रखिएगा और ध्यान से समझते रहिएगा कि क्या हम आपको उपचयन में बताए हैं, और सीधे यहाँ पर आकर के इसका उल्टा कर देना है। उल्टा कैसे करेंगे? उपचयन में आप लोग देख रहे थे कि इलेक्ट्रॉन का ह्रास हो रहा था, उपचयन में इलेक्ट्रॉन का ह्रास हो रहा था, लेकिन अपचयन में इलेक्ट्रॉन का योग होगा। उपचयन में आप लोग देख रहे थे कि हाइड्रोजन का ह्रास हो रहा था, लेकिन अपचयन में यहाँ पर हाइड्रोजन का योग होगा। लेकिन उपचयन में आप लोग देख रहे थे कि ऑक्सीजन का योग हो रहा है, लेकिन अपचयन में ऑक्सीजन का ह्रास होगा। मतलब उपचयन में जहां जहां पर भी ह्रास हो रहा था वहां पर योग होगा, और जहां पर भी योग हो रहा था वहां पर ह्रास हो जाएगा। जैसे हम लोग उदाहरण के माध्यम से समझते हैं, सी यू टू प्लस, लेकिन इसमें क्या कर रहा है कि इलेक्ट्रॉन का योग हो रहा है, तो देख लीजिए दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आकर के जुड़ गया, और जब दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आकर के जुड़ गया तो यह सी यू बन गया। N two plus three H two, N two plus three H two मतलब हाइड्रोजन का योग हो रहा है, एन टू के साथ आकर के हाइड्रोजन जुड़ रहा है, और जब जुड़ रहा है तो इसको बोलेंगे कि हाइड्रोजन का योग हो रहा है, और जब हाइड्रोजन का योग हो रहा है तो N two plus three H two से क्या बन जाएगा, टू एन एच थ्री। और उसके बाद देख लीजिए सबसे लास्ट वाला में ऑक्सीजन का ह्रास हो रहा है, सबसे लास्ट वाला में ऑक्सीजन का ह्रास हो रहा है, F E O plus C O, F E O plus C O तो क्या बन गया, F E plus C O two. ठीक है, यहाँ पर ऑक्सीजन का ह्रास हो रहा है, ध्यान रखिएगा। तो चलिए हम आशा करते हैं कि आप लोग सारे अभिक्रिया अच्छे तरीके से समझ गए होंगे, सारे अभिक्रिया अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। आपके दिमाग में एकदम समझिए कि डाटा ट्रांसफर हो गया होगा, जो हमारे दिमाग में डाटा था वो आपके दिमाग में डाटा ट्रांसफर हो गया होगा। इतना हम सरल भाषा में करके इतना बारीकी से हम आपको बताएं।
अगर इसके बाद भी आपके मन में कोई भी किसी प्रकार का कोई भी डाउट रह जाता है, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होता है तो आप हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। और यदि समझ में आ जाए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और कमेंट में हमारे लिए दो बात जरूर लिख दीजिएगा कि सर कैसे आपका समझाने का तरीका है और जो समझाने का तरीका है मेरे पास, उस समझाने के तरीके से जो हम आपको बताए वह कितना आपको पसंद आया। तो अब आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि यह जो रासायनिक अभिक्रिया वाला क्वेश्चन होता है उसको कैसे पहचाना जाता है और किस प्रकार से हम लोग पहचान सकते हैं देखते के साथ ही कि यह जो रासायनिक अभिक्रिया है वह किस प्रकार की अभिक्रिया है। चलिए कुछ उदाहरण के तौर पर भी हम लोग देख लेते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे। और इतना तो आप लोग समझ लीजिएगा कि हर हाल में पूछे जाएंगे, ऐसा नहीं है कि इस टॉपिक से क्वेश्चन आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, हर हाल में इस टॉपिक से क्वेश्चन आएगा। तो देख लीजिए, मान लिया कि यह पहला एग्जाम्पल है, N A two S O four plus B A C L two से बन रहा है B A S O four plus N A C L. तो देख लीजिए यहाँ पर एस ओ फोर के आगे एन ओ टू है और सी एल टू के आगे बी ए है। बस इसको यहाँ पर देख लीजिए कि बी ए के जगह एन ओ टू आ गया है और एन ओ टू के जगह पर बी ए आ गया है। एस ओ फोर के पहले एन ओ टू जो लगा हुआ था, अब एस ओ फोर के पहले इस तरफ बी ए लग गया है और इधर सी एल टू के पहले जो बी ए लगा हुआ था, इधर सी एल के पहले अब एन ए लग गया है। इसका मतलब है कि एन ए टू जो है वह बी ए को विस्थापित कर रहा है और बी ए है जो एन ए को विस्थापित कर रहा है। तो कहने का मतलब हुआ, आप लोग वहां पर समझ रहे थे कि A B plus C D, इस प्रकार से आप लोग समझ रहे थे, और ए है जो सी को विस्थापित कर रहा है और सी है जो ए को विस्थापित कर रहा है, इस प्रकार से आप लोग समझ रहे थे। और जैसे ही आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि इधर भी दो है और इधर भी दो है और इस तरफ भी दो हो रहा है, लेकिन ए है जो सी को विस्थापित कर रहा है और सी है जो ए को विस्थापित कर रहा है। आप लोग यहाँ पर बात को समझ रहे होंगे। तो जैसे ही ए सी को विस्थापित करे और सी ए को विस्थापित करे तो आप लोग को समझ जाना चाहिए कि वह द्विविस्थापन अभिक्रिया है। तो यहाँ पर जो ऊपर में अभिक्रिया दिया हुआ है N A two plus S O four plus B A C L two से बन गया B A S O four plus two N A C L. यह तो आप लोग अब देखते के साथ बता दीजिएगा कि यह द्विविस्थापन अभिक्रिया है। संयोजन वियोजन के बारे में भी आप लोग ऊपर में देख रहे थे, उसी प्रकार से आपको अभिक्रिया पहचानना है। हम लोग कुछ क्वेश्चन और आगे भी देखेंगे, लेकिन उसके पहले आप लोग इसको अपने ध्यान में रखिएगा। सोडियम सल्फेट हो गया, पोटेशियम सल्फेट हो गया, कैल्शियम सल्फेट हो गया, इसका सूत्र क्या होता है इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा जाता है। जैसे अगर सोडियम सल्फेट का पूछ दे तो सल्फेट के बारे में तो आप लोग जानते हैं कि सल्फेट का एसओ फोर लिखाता है। अब सोडियम, सोडियम का संकेत एन ए होता है। अब तो सोडियम सल्फेट का लिखना है तो सोडियम का संकेत एन ए होता है और सल्फेट का एसओ फोर होता है। तो आप लोग अब यहाँ पर तो आराम से बोल सकते हैं कि सोडियम सल्फेट का N A two S O four होगा। उसी प्रकार से पोटेशियम का संकेत आप लोग जानते हैं कि पोटेशियम का होता है के, सल्फेट का एस ओ फोर तो K two S O four.
फोर। कैल्शियम का संकेत जानते हैं कि सी ए होता है, तो कैल्शियम के जगह पर सी ए लिख देंगे और सल्फेट के जगह पर एस ओ फोर लिख देंगे। इस प्रकार से यदि आप लोग को संकेत याद है तो आसानी से आप लोग अपना सूत्र भी लिख सकते हैं, चाहे किसका भी सूत्र पूछ दे। अब चाहे आपसे पूछ दे कि बेरियम क्लोराइड का क्या होता है, तो बेरियम का संकेत आपको मालूम है कि बी ए होता है, और क्लोरीन का तो आप लोग जानते हैं कि सी एल होता है, तो क्लोरीन से ही क्लोराइड बना है, तो बेरियम क्लोराइड का क्या हो जाएगा, B S C L two हो जाएगा। सोडियम क्लोराइड का पूछ देगा तो एन ए सी एल हो जाएगा। बेरियम सल्फेट का पूछेगा तो बी ए एस ओ फोर हो जाएगा। इसी प्रकार से आप लोग सूत्र भी याद कर सकते हैं यदि आपको संकेत याद है तो। चलिए अब कुछ क्वेश्चन हम लोग आगे यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे Z N plus C U S O four दिया हुआ है, Z N plus C U S O four, A plus B C, A plus B C. अब देख लीजिए, मान लिया कि जेड एन है वह ए है, सी यू है वह बी है और एस ओ फोर है वह क्या है, सी है। तो आप लोग को हम ऊपर में बता रहे थे, अभी अभी हम आपको कुछ देर पहले समझा रहे थे कि यदि यह वाला इसको विस्थापित कर दे, कहने का मतलब कि ए है जो बी को हटा दे और बी है जो ए को हटा दे, और अगर इधर भी दो है और इधर भी दो है तो आपको समझ जाना चाहिए कि यह विस्थापन अभिक्रिया है। आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि जेड एन है जो वह सी यू को विस्थापित कर रहा है, यानी कि जेड एन है जो सी यू को हटा रहा है। आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि Z N plus C U S O four था, तो अब सी यू के जगह पर जेड एन आ गया, Z N S O four plus C U को इसको विस्थापित कर दिया, इसका मतलब कि यह विस्थापन अभिक्रिया है। अगर एक बार में आपको समझ में नहीं आ रहा है तो दोबारा से पीछे करके थोड़ा सा वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, आपको एक एक बात अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। उसी प्रकार से मान लिया जाए कि एक क्वेश्चन है F E two O three plus two A L से बन गया A L two O three plus two F E. सबसे पहले तो आपको देखना है कि इधर भी दो है और इधर भी दो है, तो जब दो है इसका मतलब कि चाहे तो विस्थापन होगा या फिर द्विविस्थापन होगा। लेकिन अब द्विविस्थापन और विस्थापन में पहचानना है कि कौन होगा, तो इसको पहचानने के लिए हम देख रहे हैं कि इस साइड तो F E plus O three है, देख रहे हैं यहाँ पर एफ ई भी है और ओ भी है, मतलब इस साइड दो है लेकिन इधर सिर्फ ए एल है। तो पहला तो आपका संकेत जाएगा कि यह विस्थापन अभिक्रिया होगा। अब देख लीजिए O three F E plus O three है, ठीक है, F E two O three plus two A L, तो देख रहे हैं कि ओ थ्री के आगे जो एफ ई लगा हुआ था वह ए एल को विस्थापित कर दिया और ए एल है जो एफ ई को विस्थापित कर दिया, मतलब एफ ई के जगह पर अब ए एल आ गया और ए एल के जगह पर अब एफ ई आ गया। तो आपको देखते के साथ ही समझ जाना चाहिए कि यह विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। संयोजन वियोजन के बारे में भी आप लोग देखे हैं, उसी प्रकार से आपको यह सभी चीज को देखना है। जैसे देख लीजिए, समीकरण संतुलित है या असंतुलित है, इसका पहचान करना है। हम आपको एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे जिसमें हम आपको बहुत ही बारीकी से समझा करके बताएंगे कि समीकरण को कैसे संतुलित किया जाता है, क्योंकि बस शॉर्टकट में अगर हम आपको बताएंगे तो आप लोग अच्छे तरीके से नहीं सीख पाइएगा, इसलिए हम आपको एक स्पेशल वीडियो ही बना करके बता देंगे कि किस प्रकार से आप लोग समीकरण को संतुलित कर सकते हैं। फिलहाल आप लोग इतना समझिएगा कि जो इस तरफ होता है उसको अभिकारक बोलते हैं और जो तीर के निशान, जो यह बीच में तीर का निशान है उसके जो दाहिने तरफ होता है उसको प्रतिफल बोला जाता है। तो यदि अभिकारक की परमाणु संख्या और प्रतिफल की परमाणु संख्या आपस में अगर बराबर हो जाए तो उसको समझना चाहिए कि यह समीकरण संतुलित है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं कि एफ ई टू है, मतलब एफ ई के, एफ ई का परमाणु संख्या कितना है, दो है, ऑक्सीजन तीन है और एल्युमिनियम दो है। हमको इस साइड देखना है, एफ ई इधर दो है तो इधर भी एफ ई दो है, टू एफ ई लगा हुआ है। ऑक्सीजन इधर तीन है तो इधर भी ऑक्सीजन तीन है, इधर एल्युमिनियम दो है तो इधर भी एल्युमिनियम दो है। कहने का मतलब हुआ कि यह जो समीकरण है यह संतुलित समीकरण है, इसलिए यहाँ पर लिख भी दिया गया है कि यह संतुलित रासायनिक समीकरण है। यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं, इधर भी एफ ई दो है तो इधर भी एफ ई दो है, ऑक्सीजन तीन इधर भी है तो ऑक्सीजन तीन इधर भी है, एल्युमिनियम दो इधर भी है तो एल्युमिनियम दो इधर भी है। तो इस प्रकार से आप लोग कैसे समीकरण को संतुलित कर सकते हैं और यदि पहले से समीकरण संतुलित है तो उसको कैसे पहचान सकते हैं कि समीकरण संतुलित है या फिर असंतुलित है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग यहाँ तक तो आराम से पहचान गए होंगे। अब देख लीजिए, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा समीकरण असंतुलित है। असंतुलित कहने का मतलब कि यह जो समीकरण है, यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है, इसका जवाब आपको नीचे कमेंट में बताना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि एक समीकरण दिया गया है कि समीकरण सी ए सी ओ थ्री को यदि हम लोग गर्म करेंगे तो C A O plus C O two बनेगा। यह किस प्रकार का समीकरण है, चार ऑप्शन दिया गया है, इसका जवाब आपको नीचे कमेंट में बताना है। और उसके बाद यह जो अंतिम वाला क्वेश्चन है, समीकरण C A O plus C O two से बन गया सी ओ सी ओ थ्री, यह किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है। यह तीनों प्रश्न का जवाब आपको नीचे कमेंट में बताना है। यदि आप लोग इस तीनों प्रश्न का जवाब नीचे कमेंट में सही सही बताते हैं तो हम समझेंगे कि आप लोग हमारी बातों को अच्छे तरीके से समझ गए, आपको समीकरण पहचानना आ गया, आप लोग अच्छे तरीके से अब समीकरण को संतुलित कर लीजिएगा। तो इस प्रकार से आपको पूरा बात हम बता दिए। इसके आगे अब जितने सारे भी पॉइंट बचे हुए हैं इसको हम अगले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा बन चुका है तो आप लोग को भी एक दिन में पूरा बात समझ में नहीं आएगा। इसलिए इसके आगे जितने सारे भी पार्ट बच गए हैं, जितने सारे भी भाग बच गए हैं, इसको हम अगले वीडियो में ख़त्म करा देंगे। तो उम्मीद करते हैं कि यह वाला वीडियो आप लोग को काफ़ी पसंद आया होगा, अच्छे तरीके से आप लोग समझ पाए होंगे कि कैसे समीकरण को संतुलित किया जाता है, कैसे हम लोग पहचानेंगे कि यह कौन सी अभिक्रिया है। अभिक्रिया पहचाना तो खास करके आप लोग अच्छे तरीके से सीख गए होंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को यह वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा, इससे आपको बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिए और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में कुछ इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। और इसके आगे जो भी पार्ट बचे हुए हैं, जो भी टॉपिक बचा हुआ है इस चैप्टर में, इसको हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।